कुछ करेंगे, काफी कुछ। अ, हाँ, तो जब ये मैंने फर्स्ट वेबिनार में अगर आप वीडियो, अ, वो देख लेंगे तो आपको ये डिटेल्स मिल जाएँगी जो फर्स्ट हुआ था। पर मैं इसके ऊपर वापस से इसलिए जा रही हूँ क्योंकि इस पे ही मैं एक्सपैंड करके आज के कुछ चीजों को आपको बताना चाहूँगी। ओके, तो जब हम बोलते हैं कि ये एंशिएंट हीलिंग ट्रेडिशन है, तो देखिए जितनी भी आप मोडालिटी सीख रहे हो या कर रहे हो वो सब मोडालिटीज किसी ना किसी ने डेवलप की है आफ्टर सम टाइम, राइट? लेकिन अगर हम shamanism की बात कर रहे हैं तो ये एक ऐसी मोडालिटी नहीं है जिसने किसी ने डेवलप की है। ओके, ऐसा नहीं है कि किसी ने फाउ-, कोई फाउंडर है इसका या कोई इसका, अ, यू नो फादर है, फादर या मदर है। ओके, ये एक तरीका था जिस तरह से हमारे एंशिएंट लोग रहते थे। ओके, तो एंशिएंट लोग रहते थे मतलब केव्स की आप बात कर सकते हो। आप जब एनिमल्स थे, एनिमल्स ह्यूमंस एक थे, एनिमल्स की तरह ही ह्यूमन बीइंग्स लगते थे ऑलमोस्ट। ओके, तो हमारे मैनरिज्म्स, हमारे तरीके, हमारे dress up sense, everything was like that. तो केव मैन, हम सबने हिस्ट्री पढ़ी हुई है, वी नो कि हमारे केव मैन कैसे थे या हमारे एंसेस्टर्स कैसे थे, राइट? सो उस टाइम पे भी हीलिंग होती थी, है ना? ऐसा तो नहीं था उस टाइम मेडिकल प्रैक्टिशनर्स नहीं थे। हमारे इस ग्रुप में भी बहुत से मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं। आई थिंक डॉक्टर इकबाल, आप भी, आप मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं कि, uh, यू आर अ पीएचडी या पीएचडी है ना आप?
Ma'am, I am PhD in mathematics.
हाँ, या, या, you, yes, yes, you have been in my class other, otherwise before also.
Mathematics.
तो हाँ, आपने मेरे को बताया था, राइट?
Yes, ma'am.
तो एंड डॉक्टर हर्षा जो है, doctor Harsha you are also, आप तो डॉक्टर हैं, राइट?
Yes, ma'am.
ओके, सो उस टाइम पे शा-, जो है ऐसे मेडिकल, मेडिकल प्रोफेशन तो बाद में आया है, right? In terms of, uh, science या आप बोलो के, uh, स्टडीज एंड ऑल, लेकिन उससे पहले भी लोग दवाई, इलाज, हीलिंग सब करते ही थे, राइट? तो वो कैसे करते थे उस टाइम? जो करते थे वो उसको हम श-, शामन्स बोलते हैं। Okay, so shamans used to be the one जो हर ट्राइब में होते थे। ऐसा नहीं है कि कोई स्पेसिफिक ट्राइब में ही होते थे या कुछ स्पेसिफिक, पर हाँ कुछ लोग, ज्यादातर शा-, जो भी एंशिएंट लोग हैं सबको आता था वो टेक्निक्स, लेकिन कुछ में शायद ज्यादा होता था या कुछ you can say as were more into that area, in that line. Okay, तो वो इज व्हाट हम जो shamanism में रेफर कर रहे हैं, we are referring to that ancient healing tradition. Okay, तो आप बोलोगे कि क्या मैम आप हम लोग को केव लाइफ में ले जाने वाले हो क्या?
Are you going to teach us all those things कि भाई वो किस तरह से डांस करते थे, किस तरह से रहते थे, किस तरह से खाते थे, किस तरह से पीते थे? नहीं, that is not we are going to do, because we know कि we live in this modern world and shamanism has come to the modern world also. तो इसका मतलब क्या है कि जो shamanism था वो था शुरू से लेकर अभी तक, लेकिन बीच में क्योंकि सिविलाइजेशन हुआ, मॉडर्नाइजेशन हुआ और बहुत सारी नई तकनीकें आई, टेक्नोलॉजी आई, तो हमारा connection to our ancient, uh, civilize, ancient way of living life lose हो गया कहीं ना। ओके, जब वो लूज हो गया, उसकी इंपॉर्टेंस कम हो गई, तो धीरे धीरे ऑफ कोर्स मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने बहुत कुछ किया, लेकिन उसके साथ साथ कहीं ना कहीं हमारे डिस्कनेक्शन हो गया, राइट? जो पहले जमाने में लोग एक साथ रहते थे, मिलकर रहते थे, कनेक्टेड रहते थे, एनर्जी को सेंस कर सकते थे, हर चीज की प्रेजेंस अवेयरनेस उनमें थी, वो कहीं ना कहीं हम में कम हो गई, क्योंकि हम दूसरों पे रिलाई करने लग गए वो चीजों के लिए। तो हमने अपनी क्षमता भी खो दी और कहीं ना कहीं हम अपने अंदर इंडिविजुअलिस्टिक वाइज हो गए। मतलब अंदर एक जर्नी को ना इज अ डिफरेंट थिंग कि अपने बारे में जानना वो अलग बात है, लेकिन अपने तक सीमित हो जाना, अपने आप को दूसरों से कट कर लेना, that is what I mean to say when we become disconnected. Understood? तो कहीं ना कहीं हम जैसे जैसे बढ़ते गए, जैसे जैसे सिविलाइज्ड होते गए, मॉडर्नाइज होते गए, हम डिस्कनेक्टेड हो गए। और जब हम डिस्कनेक्टेड हो गए तो हमने जैसे एग्रीकल्चर शुरू हुआ या ये हुआ, तो ये खेत मेरा है, ये खेत आपका है, ये डिस्टिंक्शन आ गया, राइट? पहले तो लोग रहते थे कहीं पे भी, देयर वाज नेवर अ कि भाई ये लैंड आपको बिलोंग करता है, ये लैंड मुझे बिलोंग करता है, ये कैटल आपकी है, ये कैटल मेरी है, जो भी है वो सबका है, राइट? फिर धीरे धीरे हो गया ये आपका है, ये मेरा है, इतना ये है, ये जानवर मेरे उपयोग के लिए आता है, इसका मेरे लिए काम है, राइट? तो कहीं ना कहीं हमने क्या किया, डिवीजन शुरू कर दिया कि जानवर हमसे छोटा है, जानवर का इंपॉर्टेंस हमसे कम है, हम as human beings higher race पे हैं, राइट? एंड हमने इस तरह से लोगों को अपने से फर्क देखना शुरू कर दिया, right? We started viewing everybody as different. तो जब हम दूसरों को व्यू डिफरेंट करने लग गए तो obviously we became away, apart from them, है ना? लेकिन this is not the way the world was designed. इस तरह से वर्ल्ड डिजाइन नहीं हुआ था।
जो दुनिया बनी थी उसमें हर एक प्राणी, हर एक जीव, हर एक चीज, चाहे वो पत्थर हो, चाहे वो कंकड़ हो, चाहे वो पानी हो या कुछ भी हो, उसका अस्तित्व था, उसका कनेक्शन था, वो हर किसी को बिलोंग करता था, राइट? सो अगर आपने पढ़ी हो, if you have studied the web of life, या आप लोग ने, हर इंसान ने पढ़ा होगा कि एल्गाई, फंगाई, हम हम सब पढ़ चुके हैं, बायोलॉजी में भी पढ़ते हैं, कितने कितने फॉर्म्स ऑफ ये होते हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, ये है, एंड we know कि each one is connected with each one, right? So that is what is shamanism. Shamanism is the way we lived our life earlier. ऐसा नहीं है कि जब हम पहले, आप बोलोगे कि पहले तो लोग जानवरों को मारते थे, we were hunters, तो फिर तो how hunt animal was sacred to us? अगर एनिमल सेक्रेड था तो फिर हम उनको मार के खाते क्यों थे? लेकिन आपने अगर रामायण भी देखी हो, आप वहां पे मैं स्पेशली रामायण का ये सीरीज देख रही थी इनका, तो भगवान जब फूल भी तोड़ते थे तो वो उससे परमिशन लेते थे, उसको बोलते थे कि मैं आपका फूल ले रहा हूँ, राइट? पहले भी जब भी वो एनिमल्स को मारते थे with the consciousness that they are killing the animal, but they were grateful to the animal. Okay, so वो जो कॉन्शियसनेस है, अवेयरनेस है कि हम दूसरे की जान, दूसरे की कॉन्शियसनेस को समझ रहे हैं, that is what is shamanism. Okay, so it's a very big thing, big concept आपको अभी लगेगा, लेकिन it is a simple way of living life. Okay, so we connect with nature, we connect with all the creations. Of course इसका क्या यूज होगा वो भी हम बात करेंगे, because आपको ये नहीं लगना चाहिए कि अरे इसका फिर क्या यूज है मेरे लिए, if I have to just learn simple ways of this thing. नहीं, you will learn all the techniques, all the things कि किस तरह से आप उनके कॉन्शियसनेस को टैप कर सकते हो and how you can use it for healing yourself. Okay, ठीक है। सो, इसका मतलब जो भी सिखाया जाएगा ऑब्वियसली it is something जिस जो को, कोई ना कोई सीख चुका है, जो हमारे परदादा दादा सबको पता था, और इसलिए हमारे लिए इसको सीखना कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि जो चीज हमारे डीएनए में है वो हमको आसानी से आ सकती है, राइट, है ना? ओके, सो ये सब हमने बात कर लिया कि चीजें बदल गई और चीजें अलग तरह से हो गई। तो इसके ऊपर shamanism पे एक्चुअली कोई लिटरेचर नहीं था पहले, कोई रिटर्न ये चीजें नहीं थी। अभी shamanism पे बहुत सारी बुक्स आ गई हैं, because जैसे जैसे ये वेस्टर्न वर्ल्ड में बहुत फेमस हुआ है, and you know western world जो है वो बुक्स पे, नॉवेल्स पे, एवरीथिंग डॉक्यूमेंटिंग, ये सब पे बहुत वो लोग एम्फोसिस करते हैं। तो now we have lots of books which are available on shamanism, but as such there is nothing के जहाँ पे डॉक्यूमेंटेड चीजें लिखी गई हों या यू नो इस तरह से स्क्रिप्चर्स बनाए गए हों, इस तरह से नहीं था। और ये all over the world practice होता था। All over the world means shamanism was there. तो हर एक कल्चर, हर एक ट्राइब, हर एक जगह पे कल्चर ये था, लेकिन हर ट्राइब्स का थोड़ा फर्क हो सकता है बिकॉज उनके तरीके ये फर्क हो सकते हैं। तो बहुत लोगों को लगता है shamanism is just native American, you know, but it's not like that. It is there from America to Siberia, from Nepal, India, every country had shamanism. It was, it's not pertinent to any particular culture or tribe. Okay, so it's not like that. Hmm? Okay, so ये इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है विच shamanism believes is कि हर इंसान में, हर चीज में, चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, उसके अंदर एक कॉन्शियसनेस होती है। There is energy in everything. भले आपको वो फील होती हो, नहीं फील होती हो, दैट्स अ सेपरेट थिंग, वो आपका थॉट प्रोसेस है, लेकिन it is there. So everything is made of spirit and spirit is consciousness. Okay, so ये कोई भूत भुलैया की बात नहीं हो रही है। It's simple thing that we all are made up of energy. Okay, so and we are all connected to one another. Okay, so हम ये इंटरकनेक्टेड वेब में जर्नी करेंगे। That is what is called a journey. Okay.